Hello students, welcome to Mind Shaper Academy once again. This is part 5 of chapter 2 linear equations in one variable. ठीक है, अभी आजकल हम सॉल्व कर रहे हैं Exercise 2.2 के क्वेश्चंस। तो प्रीवियस lecture में आपने देखा था कि हमने क्वेश्चन नंबर 1 टू 6 जो है Exercise 2.2 के फ्रॉम NCERT book, वो हमने सॉल्व किए थे और बहुत ही डिटेल में हर एक क्वेश्चन का हमने सोल्यूशन देखा था। आज हम कंटिन्यू करेंगे Exercise 2.2 के साथ और जो उसके फर्दर क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 7 टू 12, इन सबको वन बाय वन बहुत ही डिटेल में हम सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 7 से हम शुरू करते हैं। The sum of three consecutive multiples of 8 is triple eight, find the multiples. तो 8 के अगर तीन कंसेक्यूटिव मल्टीपल्स को अगर आप लेते हैं और उनको ऐड करते हैं तो आपको जो मिलता है 888 मिलता है उनका सम। और हमको क्या करना है, हमको वो तीनों मल्टीपल्स निकालने हैं। सो ये हमारा क्वेश्चन है। अब 8 के मल्टीपल्स क्या होते हैं, तो आप 8 की टेबल लिख लीजिए, but do not end that at 80, उसको कंटिन्यू करते चले जाइए। सो 8, 16, 24, 32, 40, 48 एंड सो ऑन। ठीक है, so this is like indefinitely ये चलते चले जाएंगे इसके मल्टीपल्स। तो इन्हीं मल्टीपल्स में से कोई तीन कंसेक्यूटिव मल्टीपल्स ऐसे हैं जिनको अगर आप ऐड करते हैं तो आपको 888 मिलता है और वो हमको पता नहीं है कि वो कौन से मल्टीपल्स हैं। ठीक है, सो हम क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ पर एक ऑब्जर्वेशन आप देखिए। अगर हम कोई भी मल्टीपल लेते हैं, फॉर एग्जांपल हमने एक 8 का मल्टीपल लिया, तो इसका जो प्रीवियस नंबर है that is this number minus eight. तो इसके अगर, अगर इस वाले नंबर में से अगर हम माइनस एट कर देंगे तो हमको 24 मिल जाएगा, और इसमें अगर हम 8 प्लस कर देंगे तो हमको 40 मिल जाएगा। सिमिलरली अगर आप कोई और देखें, कोई भी आप मल्टीपल देख लीजिए, फॉर एग्जांपल अगर आपसे 24 देखते हैं तो 24 में अगर आप माइनस एट कर देंगे तो आपको 16 मिल जाएगा, और अगर 24 में प्लस एट कर देंगे तो आपको 32 मिल जाएगा, राइट। तो कंसेक्यूटिव मल्टीपल्स जो होते हैं उसमें अगर हम कहते हैं कि मेरा 8 का कोई मल्टीपल जो है that is 8, ये मेरा 8 का कोई मल्टीपल है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसके कंसेक्यूटिव मल्टीपल्स क्या होंगे कि इसमें अगर मैं 8 ऐड कर दूं तो मेरे को जो राइट साइड का जो मल्टीपल है वो मिल जाएगा, that is consecutive multiple, okay. और इसमें से मैं 8 सब्ट्रैक्ट कर दूं तो मेरे को जो लेफ्ट साइड का जो इसका मल्टीपल 8 का मल्टीपल होगा, जो इसका कंसेक्यूटिव मल्टीपल होगा वो मिल जाएगा। तो x का एक मल्टीपल होगा x माइनस एट और एक मल्टीपल होगा x प्लस एट।
राइट। ऐसे ही इसमें अगर प्लस एट फिर हम ऐड कर देते हैं तो मिल जाएगा एक्स प्लस सिक्सटीन। तो इस तरीके से हम सारे मल्टीपल्स निकाल सकते हैं, ठीक है। The problem basically here is कि हमको ये एक्स की वैल्यू नहीं पता, तो हमने माना है कि लेट अस से एक्स कोई हमारा 8 का मल्टीपल है और कंसेक्यूटिव मल्टीपल्स क्या हो जाएंगे, इसमें से 8 को लेस कर दो तो एक मल्टीपल हमारा ये आ जाएगा, इसमें 8 को ऐड कर दो एक मल्टीपल ये आ जाएगा, तो ये तीनों के तीनों हमारे कंसेक्यूटिव मल्टीपल्स हो गए हैं। ओके, अब क्वेश्चन में क्या गिवन है कि इन तीनों कंसेक्यूटिव मल्टीपल्स को अगर हम ऐड कर देते हैं तो हमको मिलता है 888। सो अगर हम तीनों को ऐड कर दें तो मतलब x minus eight plus x plus x plus eight, तो हमने तीनों मल्टीपल्स को ऐड कर दिया, x minus eight, x, x plus eight, तो हमको क्या मिलता है 888, which is given to us. Okay, अब हमको क्या करना है, इसको सिंप्लीफाई कर देना है, बिकॉज हमको चाहिए क्या, हमको x की वैल्यू चाहिए। अगर x की वैल्यू हमको मिल गई तो हमको x माइनस एट भी पता लग जाएगा और x प्लस एट भी पता लग जाएगा। इसका मतलब हमको तीनों मल्टीपल्स की वैल्यू पता लग जाएगी अगर हमको x की वैल्यू पता लग गई, और यही हमारा क्वेश्चन है कि हमको वो तीनों मल्टीपल्स की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। तो आपको ये जो इसका जो वे है, way of solving this question, वो आपको समझ में आना चाहिए अच्छे से कि हम क्यों कर रहे हैं ये सब, ठीक है। तो आई होप कि आपको समझ में आ गया है। अब इसको सिंप्लीफाई करते हैं। This is x minus eight, bracket को ओपन कर देते हैं, x minus eight plus x plus x plus eight is equal to eight eight eight. अब जो x की टर्म्स है उन सबको हम एक साथ ले लेते हैं और कॉन्स्टेंट्स को हम एक साथ ले लेते हैं। तो ये हो जाएगा हमारा x, तो ये वाला x मैंने ले लिया, प्लस ये वाला x ले लेता हूँ, प्लस ये वाला x ले लेता हूँ। तो हमने सारी x की टर्म्स को एक साथ ले लिया और सारे कॉन्स्टेंट्स को एक साथ ले लिया। तो ये कांस्टेंट क्या है, माइनस एट, और दूसरा कांस्टेंट है प्लस एट, राइट। तो और जो हमारा राइट हैंड साइड है वो है 888, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, इसको फर्दर सिंप्लीफाई कर लेते हैं। तो x plus x plus x क्या होता है, x plus x plus x is three x. आप x को तीन बार ऐड कर रहे हैं तो आपको मिलेगा थ्री एक्स, माइनस एट और प्लस एट क्या हो जाएगा, जीरो। सो ये हो जाएगा zero is equal to eight eighty eight, ठीक है। अब यहां पर अगर हम देखें तो हमारे पास जो आ गया number that is three x is equal to eight eight eight. Okay, अब इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे, हमको एल एच एस पे थ्री एक्स है हमारे पास, तो we just need x. Okay, तो अगर हम एल एच एस और आर एच एस दोनों को हम थ्री से डिवाइड कर दें तो हमको क्या मिल जाएगा, हमको एक्स की वैल्यू मिल जाएगी, ठीक है। तो चलिए कंटिन्यू करते हैं। तो हम क्या करेंगे, जो थ्री एक्स है I will divide that by 3 is equal to 888 divide by 3। Okay, तो इसको हम डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, ये 3 से 3 कैंसिल हो गया। अब 888 को हम 3 से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, तो यहाँ पर एक छोटी सी मैं ट्रिक आपको बताता हूँ, अ, कि अगर कोई भी नंबर आपको गिवन है और आपको ये जानना है कि भाई वो 3 से डिविजिबल है या नहीं है कंप्लीटली, तो हम क्या करें, हम क्या कर सकते हैं, हम उसके तीनों जो जितनी भी डिजिट्स हैं उन सबको ऐड कर सकते हैं और ये देख सकते हैं कि क्या वो डिजिट का सम 3 से डिविजिबल है। ओके, अगर उसके डिजिट का सम 3 से डिविजिबल होगा तो वो नंबर भी 3 से डिविजिबल होगा। ओके, तो यहाँ पर हम देखते हैं दिस 888, इसके 3 डिजिट्स हैं, इन तीनों डिजिट को अगर हम ऐड करें तो हमको क्या मिलता है 24, और 24 3 से डिवाइड हो जाता है। इसका मतलब 888 भी 3 से डिवाइड होगा। ओके, तो अगर आप इसको डिवाइड करते हैं 3 से तो क्या आएगा, so I will write 888 divide by 3, so 3 to जा 6, तो यहाँ पर आ गया 2 8, 3 9 जा 27, तो ये आ गया मेरा 1 और ये आ जाएगा 8, 3 6 जा 18, राइट। तो इस तरीके से हमने एट, 888 को 3 से डिवाइड किया, पहले चेक कर लिया कि डिविजिबल है या नहीं है, और फिर हमने इसको डिवाइड किया तो हमारे पास आ गया 296 इसका आंसर। ओके, सो अभी जो है ये नंबर हमारा क्या होगा, अगर हम इसको लिखते हैं तो this is L H S is equal to X and R H S divide करके हमारे पास क्या है 296, राइट। तो देखिए हमको जो फर्स्ट नंबर है वो मिल गया है, यहाँ पर हमको एक्स मिल गया है, और जो बाकी के दो नंबर है वो हम कैसे निकालेंगे, तो सेकंड नंबर होगा x माइनस 8। सो 296 में से अगर हम 8 को लेस करते हैं तो हमको क्या मिलता है 288, ठीक है। और अगर इसमें हम 8 को प्लस करते हैं तो क्या मिलता है, वी विल गेट 3, 296 में 8 को प्लस करना है तो 304। तो हमारे जो तीन नंबर्स हैं वो नंबर्स हैं, first number is this, second is this, third is this. तो ये तीनों हमारे कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स हैं। इनफैक्ट अगर इसको बिल्कुल सीक्वेंस में लिखना है तो हमारा आंसर रहेगा सबसे पहले सबसे छोटा नंबर 288, उसके बाद उससे बड़ा नंबर 296, उसके बाद उससे बड़ा नंबर दैट इज 304। तो ये हमारे थ्री कंसेक्यूटिव नंबर्स हैं जो 8 के मल्टीपल्स हैं और जिनका सम 888 भी आता है। आप इन तीनों को ऐड करके देख लीजिएगा, the sum will be 888, ठीक है। तो चलिए को-, अ, मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 8 की तरफ। So question number 8 is three consecutive integers are such that when they are taken in increasing order and multiplied by 2, 3 and 4 respectively, they add up to 74. Find these numbers. ठीक है, दिखने में थोड़ा सा ट्रिकी लग रहा है बट बहुत सिम-, बहुत ही सिंपल है। तो एक एक करके इसके स्टेटमेंट को पढ़ते हैं और समझते हैं। देखिए Three consecutive integers are such. Three consecutive integers, three consecutive integers का मतलब क्या हो गया कि एक के बाद एक जो आने वाले इंटीजर हैं। तो अगर मैं कहता हूं कि मेरा एक इंटीजर x है लेट अस से, तो उसके बाद इसका कंसेक्यूटिव इंटीजर कौन सा होगा, इसमें एक ऐड कर दीजिए x प्लस वन, और इसका कंसेक्यूटिव इंटीजर कौन सा होगा, x प्लस टू। ठीक है, तो हम क्या करते जा रहे हैं, वन ऐड करते जा रहे हैं, तो हमको तीन कंसेक्यूटिव इंटीजर्स मिल गए। ओके, अब नेक्स्ट क्या बोला गया है, when they are taken in in increasing order. तो इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिया है हमने, ये हमारा सबसे छोटा, ये इससे बड़ा और ये इससे बड़ा। ठीक है, तो ये हो गया इंक्रीजिंग ऑर्डर। नेक्स्ट क्या है, and multiplied with multiplied by two, three and four respectively. तो इसका मतलब अगर हम इस ऑर्डर में इसको हम टू से मल्टीप्लाई कर दें, इसको हम थ्री से मल्टीप्लाई कर दें, इसको हम फोर से मल्टीप्लाई कर दें। ठीक है, सो बेसिकली क्या बोला गया है कि अगर आप इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिख के पहले नंबर को टू से मल्टीप्लाई करो, दूसरे को थ्री से करो, चौथे को आ, मतलब दूसरे को थ्री से करो एंड तीसरे को चार से करो, तो जो नंबर आएगा, जो नंबर्स हमारे पास आएंगे उसका सम करेंगे तो सेवेंटी फोर आएगा। ठीक है, तो देखिए कितना सिंपल है, केवल पढ़ने में ऐसा लगता है स्टार्टिंग में कि भैया डिफिकल्ट होगा, बट बहुत सिंपल क्वेश्चन है। तो हम क्या करते हैं, पहले नंबर को हम टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो हमारे पास आ जाएगा टू एक्स। ओके, अब दूसरे नंबर को हम किससे मल्टीप्लाई करते हैं, थ्री से, तो आ जाएगा थ्री एक्स प्लस वन। और तीसरे नंबर को मल्टीप्लाई करते हैं फोर से, तो ये आ जाएगा फोर एक्स प्लस टू। ठीक है, तो मल्टीप्लाई कर दिया है, उसके बाद क्या करना होगा, इन सबको हम ऐड कर देते हैं, तो जो हमारे पास ऐड करने पर रिजल्ट आता है वो है सेवेंटी फोर। ठीक है, तो when they are added they add up to seventy four. ठीक है, तो इक्वेशन हमको मिल गई, क्वेश्चन को अंडरस्टैंड किया और हमने इक्वेशन के फॉर्म में उसको लिख दिया, बट ये इक्वेशन थोड़ी कॉम्प्लिकेटेड फॉर्म में है, we need to simplify this. तो सिंप्लीफाई करने के लिए हम क्या करेंगे, ब्रैकेट्स को ओपन कर देंगे, मतलब यहाँ पर हम आ, जो डिस्ट्रीब्यूट डिस्ट्रीब्यूशन प्रॉपर्टी है, distribution of multiplication over addition, वो हम यूज करेंगे। इन ब्रैकेट्स को ओपन करके फिर हम इसको सिंप्लीफाई करेंगे। ठीक है, तो टू एक्स तो हमारा as it is two x आ गया, थ्री एक्स प्लस वन क्या हो जाएगा, this will become three x, three x plus three, right. ये क्या हो जाएगा, four into x plus two, four x plus four into two that is eight, so this will become four x plus four into two that is eight, and ये आ जाएगा हमारा सेवेंटी फोर के इक्वल। ओके, तो यहां तक बहुत सिंपल है। नेक्स्ट हम क्या करेंगे, जितनी भी हमारी x की टर्म्स हैं, जैसे ये वाली टर्म है, ये वाली टर्म है और ये वाली टर्म है, इसको हम एक साथ ले लेते हैं। ओके, तो हमने पहले टू एक्स ले लिया, फिर हमने थ्री एक्स ले लिया, राइट, और फिर हमने फोर एक्स ले लिया। तो जो तीनों टर्म्स हैं आप देखिए, हमने टू एक्स ये वाला उठा लिया, थ्री एक्स ये उठा लिया और फोर एक्स हमने ये उठा लिया, राइट। और जितने भी कॉन्स्टेंट्स हैं उसको भी एक साथ लिख देते हैं। तो कॉन्स्टेंट्स हमारे क्या हैं, प्लस थ्री प्लस एट और ये आ जाएगा सेवेंटी फोर, ठीक है। तो ये जो कॉन्स्टेंट्स हैं दो, इनको हमने ऐसे उठा लिया, यहाँ पे रख दिया और इसको यहाँ रख दिया, राइट। तो सारी टर्म्स हमने देखो यूज कर ली, कुछ भी नहीं छोड़ा, ओके, केवल इसको रीऑर्गेनाइज किया है। अब यहाँ पर जितनी भी एक्स की टर्म्स हैं इन सबको अगर हम ऐड करेंगे तो क्या आएगा, two x plus three x, five x, five x plus four x, nine x, तो ये हो जाएगा नाइन एक्स प्लस यहाँ पर हम करेंगे एट प्लस थ्री तो आ जाएगा eleven is equal to seventy four, okay. अब कितनी सिंपल इक्वेशन हमारे पास आ गई है देखिए, ठीक है। तो स्टेप बाय स्टेप अगर हम करेंगे तो क्वेश्चन डिफिकल्ट नहीं है, एक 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 पॉइंट को समझ के। अब हमको करना क्या है, इक्वेशन को सॉल्व करना है, बिकॉज हमको अल्टीमेटली निकालनी है एक्स की वैल्यू, बिकॉज अगर एक्स की वैल्यू आ गई तो हम एक्स प्लस वन निकाल सकते हैं, एक्स प्लस टू निकाल सकते हैं और हमको तीनों कंसेक्यूटिव इंटीजर्स मिल जाएंगे। तो हमारा ऑब्जेक्टिव है we need to find the value of x, right. तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इस इक्वेशन को सॉल्व करेंगे और सॉल्व करने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, एक्स को छोड़ के बाकी सबको राइट में लेके जाना पड़ेगा, राइट हैंड साइड की तरफ। तो हम ट्रांसपोज प्रॉपर्टी यूज करते हैं और इसको यहाँ ले जाते हैं, ठीक है। तो ये आ जाएगा हमारा, यहाँ पर बचेगा हमारे पास nine x is equal to seventy four, और जब हम प्लस इलेवन को ट्रांसपोज करेंगे आर एच एस में तो हो जाएगा माइनस इलेवन, ओके। तो यहाँ आ जाएगा nine x is equal to seventy four, sorry यहाँ पे आ जाएगा seventy four minus eleven, this will become sixty three, ठीक है। सो हमने इसको ट्रांसपोज किया, सेवेंटी फोर में से सब्ट्रैक्ट किया तो आ गया सिक्सटी थ्री। अब देखिए यहाँ पर एक और टर्म हमारे पास बची है, दैट इज नाइन, ओके। तो एक और फैक्टर है इस टर्म में नाइन, इसको भी हमको रिमूव करना है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, we will divide both L H S and R H S by nine, ठीक है। सो यहाँ पर हमारा नाइन से नाइन कैंसिल हो गया और यहाँ पर नाइन से सिक्सटी थ्री कैंसिल आके आ जाएगा सेवन, ओके। तो इसका मतलब ये इक्वेशन सॉल्व करने के बाद जो x की वैल्यू आई वो क्या आई, सेवन, ओके। तो हमको अपना x मिल गया। अब वापस चलते हैं जहां से हमने शुरू किया था। तो x की वैल्यू है सेवन और x प्लस वन कितना होगा, एट, और x प्लस टू कितना होगा, नाइन। तो जो हमारे नंबर्स हैं वो कौन से हैं, सेवन एट नाइन, ओके। तो हमारा आंसर क्या होगा, हमारा answer is three consecutive integers are seven eight and nine. आप इसको ट्राई भी करके देखिए जरूर कि इन सबको अगर हम इसको टू से मल्टीप्लाई करें, इसको थ्री से करें, इसको फोर से करें और सबको ऐड करें तो यू विल फाइंड कि आपका जो सम है वो सेवेंटी फोर ही आता है। तो आप इसको वेरीफाई कर सकते हैं, ओके। अब मूव करते हैं हम क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ, ओके।
तो क्वेश्चन नंबर नाइन क्या कहता है? The ages of Rahul and Haroon are in the ratio five ratio seven. Four years later the sum of their ages will be fifty six years. What are their present ages? तो दो दो पर्सन है राहुल एंड हरून, इनकी जो एज है उसका रेशो आप निकालेंगे तो आएगा five by seven, five ratio seven. ठीक है, चार साल के बाद अगर इनकी एज कंप्यूट करते हैं तो उनकी एज का जो एडिशन होगा, सम होगा, वो आएगा फिफ्टी सिक्स और हमको उनकी प्रेजेंट एज बतानी है, राइट। तो इस टाइप के क्वेश्चंस हमने पहले सॉल्व किए हुए हैं, तो उन्हीं स्टेप्स को फॉलो करके जो है हम इस क्वेश्चन को भी सॉल्व करेंगे। तो राहुल की और हरून की एज जो है वो है फाइव बाई सेवन, उनकी उसकी रेशियो जो है वो है फाइव बाई सेवन। ओके, तो लेट अस से ये हमारा फाइव बाई सेवन जो है, इसमें अगर हम एक्स को मल्टीप्लाई कर दें न्यूमिनेटर में भी डिनोमिनेटर में भी, तो रेशियो तो हमारी नहीं चेंज हुई, ratio is five by seven. ठीक है, तो हम क्या कहते हैं कि भाई ये जो मेरी एज है, लेट अस से कि ये मेरी राहुल की प्रेजेंट एज है। Okay, so present age of Rahul, present age of Rahul, और ये जो मेरा सेवन एक्स है इसको मैं बोल देता हूं this is present age of Haroon, of right. तो आप देखिए कि दोनों का जो रेशियो है, दोनों की एज का वो फाइव बाई सेवन है, तो five x divide by five seven x, ये दोनों जो है हमारा आता है फाइव बाई सेवन। तो पहली कंडीशन तो इजीली यहाँ पर सेटिस्फाई हो गई। ओके, दूसरा है कि चार साल के बाद अगर हम दोनों की एज को ऐड करते हैं तो प्रेजेंट एज ऑफ राहुल है फाइव एक्स। ओके, तो चार साल के बाद राहुल की एज क्या होगी? So age of Rahul after four years, age of Rahul after four years कितनी होगी चार साल के बाद राहुल की age? That will be equal to five x plus four. तो उसकी एज में चार साल ऐड कर देंगे तो राहुल की एज चार साल के बाद आ जाएगी फाइव एक्स प्लस फोर। ऐसे ही हरून की एज क्या होगी? एज ऑफ हरून आफ्टर, तो चार साल के बाद हरून की एज क्या होगी? तो उसकी आज की एज है सेवन एक्स और चार साल के बाद इसकी एज क्या होगी?
Seven x plus four. ठीक है, तो फाइव एक्स राहुल की प्रेजेंट एज है, सेवन एक्स हरून की प्रेजेंट एज है। चार साल के बाद राहुल की एज होगी फाइव एक्स प्लस फोर और हरून की एज होगी सेवन एक्स प्लस फोर। इतना ठीक है। अब हम क्या करते हैं, इसमें दिया गया है कि चार साल के बाद की एज को अगर हम ऐड कर देते हैं दोनों की तो हमको 56 मिलता है। तो हम दोनों की एज को ऐड कर देते हैं, चार साल के बाद की एज ये वाली और ये वाली है, इसको ऐड कर देंगे तो क्या आ जाएगा, we will get five x plus four. तो ये एक एज आ गई राहुल की एज चार साल के बाद, और हरून की एज चार साल के बाद है सेवन एक्स प्लस फोर। इन दोनों को हम ऐड कर देंगे तो हमको मिलेगा फिफ्टी सिक्स, तो हमको मिलेगा फिफ्टी सिक्स। ठीक है, तो अब ये देखिए इक्वेशन की फॉर्म में ले आए हैं, तो पहला स्टेप हमारा कंप्लीट हो गया to read the statement and उसको इक्वेशन की फॉर्म में लेके आना। बड़ी थोड़ी कॉम्प्लेक्स फॉर्म है अभी इक्वेशन की, इसको सिंप्लीफाई करते हैं। तो पहले तो ब्रैकेट ओपन कर देते हैं, तो ये आ जाएगा five x plus four plus seven x plus four is equal to fifty six. ठीक है, अब हम क्या करेंगे, जितनी भी एक्स की टर्म्स है उनको हम एक साथ ले आते हैं, तो five x plus seven x और जितने भी कॉन्स्टेंट्स हैं उनको हम एक साथ ले आते हैं, तो ये हो जाएगा four plus four is equal to fifty six. ठीक है, तो आपका seven x plus five x plus seven x क्या होगा, ट्वेल्व एक्स, और फोर प्लस फोर कितना होगा, एट, सो ये हो जाएगा फिफ्टी सिक्स। ओके, अब हम फिफ्टी सिक्स में से अब हम क्या करेंगे, यहाँ से इस ये जो हमारी सिंपल फॉर्म आ गई है इक्वेशन की, तो इसको सॉल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, ट्रांसपोज प्रॉपर्टी यूज करेंगे। एट को हम ले जाएंगे आर एच एस में और ये बन जाएगा माइनस एट। ठीक है, सो यहाँ पर हमारा आ जाएगा twelve x is equal to fifty six minus eight. अब फिफ्टी सिक्स में से अगर हम माइनस एट करते हैं तो आ जाता है फोर्टी एट, तो ये आ जाएगा मेरा twelve x is equal to forty eight. ठीक है, यहाँ तक ठीक है। तो हमारे पास ट्वेल्व एक्स आ गया फोर्टी एट। अब हम क्या करेंगे, हमको यहाँ से ट्वेल्व को भी हटाना है, तो हम ट्वेल्व को एल एच एस को और आर एच एस को दोनों को हम ट्वेल्व से डिवाइड कर देंगे। तो यहाँ पर आ जाएगा मेरा twelve x divide by twelve और यहाँ आ जाएगा forty eight divide by twelve. Okay, तो यहाँ पर तो ट्वेल्व से ट्वेल्व कैंसिल हो गया और ट्वेल्व फोर्टी एट को ट्वेल्व से करेंगे तो क्या आ जाएगा, फोर। ओके, तो आप देखिए हमारे पास x जो है वो निकल के आ गया है, यहाँ पे x की वैल्यू हमारे पास आ गई है x is equal to four. अब वापस चलते हैं हम जहां से हमने शुरुआत की थी। हमने बोला था कि राहुल की प्रेजेंट एज जो है दैट इज फाइव एक्स और x हमारे पास आया है x is equal to four.
ठीक है, तो इसका मतलब x is equal to 4 है तो फाइव एक्स क्या होगा, 20, फाइव इंटू फोर। ऐसे ही सेवन एक्स क्या होगा, seven x will be seven into four, that is twenty eight. Okay, तो ये एज किसकी है, एज ऑफ राहुल, और ये एज किसकी है, प्रेजेंट एज ऑफ हरून। इसका मतलब जो हमारा आंसर होगा वो क्या होगा, ट्वेंटी एंड ट्वेंटी एट। कि राहुल की एज कितनी है ट्वेंटी, प्रेजेंट एज कितनी है ट्वेंटी, और हरून की प्रेजेंट एज कितनी है ट्वेंटी एट। ठीक है, और अगर आप इसको वेरीफाई करें, वेरीफाई कैसे करेंगे, इन दोनों का रेशियो निकालेंगे तो डेफिनेटली आपका फाइव बाय सेवन ही आएगा, राइट। और दूसरी, इनकी एज में आप फोर फोर ऐड कर दीजिए तो ये आ जाएगा twenty plus four, uh, twenty four, twenty eight plus four, ये आ जाएगा थर्टी टू। तो ट्वेंटी फोर प्लस थर्टी टू अगर आप करेंगे तो आपके पास फिफ्टी सिक्स ही आएगा। आप करके देखना इसको, बड़ी सिंपल कैलकुलेशन है। ठीक है, सो आपका जो आंसर है दैट इज ट्वेंटी एंड ट्वेंटी एट। तो चलिए अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है दैट इज क्वेश्चन नंबर टेन, उसको सॉल्व करते हैं। सो क्वेश्चन नंबर टेन में क्या है, the number of boys and girls in a class are in the ratio seven ratio five. The number of boys is eight more than the number of girls, what is the total class strength. Okay, तो इसमें क्या गिवन है कि अगर आप किसी क्लास में नंबर ऑफ बॉयज और नंबर ऑफ गर्ल्स का रेशियो निकालते हैं तो वो आता है सेवन रेशियो फाइव। ठीक है, और जो नंबर ऑफ बॉयज हैं वो नंबर ऑफ गर्ल्स से आठ ज़्यादा हैं, तो क्लास की टोटल स्ट्रेंथ क्या है। तो अगर हम टोटल नंबर ऑफ बॉयज निकाल लें और टोटल नंबर ऑफ गर्ल्स निकाल लें और दोनों को ऐड कर दें तो आ जाएगी हमारे पास क्लास की स्ट्रेंथ। ठीक है, तो इन अ वे हमको क्या करना है, सबसे पहला हमारा स्टेप रहेगा that find the total number of boys in the class and total number of girls in the class. ठीक है, एंड स्ट्रेटेजी हमारी सेम रहेगी, जब भी हमको रेशियो गिवन होता है तो हम पहले रेशियो लिख लेते हैं, दैट इज सेवन बाय फाइव। ओके, और यहाँ पर इसको किसी वेरिएबल से मल्टीप्लाई कर देंगे एक्स और एक्स, तो न्यूमिनेटर में भी एक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे, डिनोमिनेटर में भी एक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो हमको basically seven x by five x मिलता है जिसका रेशियो है सेवन बाय फाइव, जो कि गिवन है आपको। ठीक है, तो इसका मतलब डेफिनेटली एक नंबर जो होगा वो आपका होगा सेवन एक्स और दूसरा होगा फाइव एक्स। ओके, और सेवन एक्स क्या है वो आपको स्टेटमेंट से पता लग जाएगा कि this is ratio of number of boys and, uh, number of girls. तो सेवन एक्स जो हो गया this are number of boys, number of boys, और फाइव एक्स क्या हो गया number of, number of girls. ठीक है, सो नंबर ऑफ बॉयज हो गए सेवन एक्स, नंबर ऑफ गर्ल्स हो गए फाइव एक्स। तो अगर आप दोनों को जो टोटल क्लास की स्ट्रेंथ कितनी होगी, so class strength of the class ये होगी number of boys that is seven x plus number of girls that is five x. तो अगर आपको पूरी क्लास की स्ट्रेंथ निकालनी है तो आप सेवन एक्स को फाइव एक्स में ऐड कर दीजिए and you will get the class strength. तो ये जो आपका है seven x plus five x, यही आपको निकालना है और ये आप तभी निकाल पाएंगे जब एक्स की वैल्यू आपको पता होगी। ठीक है, so what is the total class strength, that is seven x plus five x, और इसको कंप्यूट करने के लिए हमको निकालनी पड़ेगी वैल्यू ऑफ एक्स। ठीक है, तो यहाँ पर एक और भी फैक्ट गिवन है, अगर आप देखें the number of boys is eight more than number of girls. तो नंबर ऑफ बॉयज जो हैं वो नंबर ऑफ गर्ल्स से एट ज्यादा हैं। तो ये है मेरे number of boys seven x, number of boys seven x, और नंबर ऑफ गर्ल्स से अगर, अ, कोई इसमें से सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो ये आ जाएगा एट। ठीक है, सो बॉयज में से गर्ल्स, नंबर ऑफ बॉयज में से नंबर ऑफ गर्ल्स को हम सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो मिलेगा एट, बिकॉज हमारे बॉयज गर्ल्स से कितने ज़्यादा हैं, एट ज़्यादा हैं। ठीक है, तो अभी हमारे पास इक्वेशन आ गई। इसको अगर हम सिंप्लीफाई करते हैं तो seven x minus five x कितना हो जाएगा, this will become two x is equal to eight, right. और यहाँ पर अगर हम इसको दोनों साइड को हम टू से डिवाइड कर देंगे तो क्या आ जाएगा, two x divide by eight and eight divide by two, तो यहाँ पे टू से टू कैंसिल और यहाँ पे टू से एट फोर आ जाएगा। सो इसका मतलब हमारे पास क्या आ गया, we get x is equal to four. ठीक है, तो एक्स की वैल्यू आ गई फोर। ओके, अब नंबर ऑफ बॉयज कितने हैं, नंबर ऑफ बॉयज हमारे पास थे seven x, number of girls five x, total class strength कितनी है seven x plus five x, और हमको निकालनी क्या है, टोटल क्लास स्ट्रेंथ। तो टोटल क्लास स्ट्रेंथ हम बड़े ही ईजिली इस x is equal to four को इसमें सब्सटीट्यूट कर देते हैं और हमारे पास टोटल क्लास स्ट्रेंथ आ जाएगी। ठीक है, सो क्लास स्ट्रेंथ हमारे पास है, तो class strength is equal to seven x plus five x. तो हमने वही लिखा है जो हमने पहले कंप्यूट किया था, seven x plus five x, और एक्स की वैल्यू उसमें फोर हम सब्सटीट्यूट कर देंगे। तो अब हमारे पास मिलेगा हमको is equal to seven into four plus five into four. Okay, ये हमारे पास नंबर ऑफ बॉयज़ हैं, ये नंबर ऑफ गर्ल्स हैं, इन दोनों को ऐड हम कर रहे हैं तो सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, फाइव फोर ज़ा twenty and this is equal to forty eight, right. तो जो टोटल क्लास स्ट्रेंथ है वो है फोर्टी एट। नंबर ऑफ बॉयज कितने हैं ट्वेंटी एट, नंबर ऑफ गर्ल्स कितनी है ट्वेंटी, और टोटल क्लास स्ट्रेंथ है फोर्टी एट। तो ये है हमारा आंसर।
ठीक है, तो चलिए अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 11। So question number 11 is Bechung's father is 26 years younger than Bechung's grandfather and 29 years older than Bechung. तो जो बेचुंग है उसके फादर जो हैं वो उसके बेचुंग जो, जो उसके ग्रैंडफादर हैं उससे 26 साल छोटे हैं और बेचुंग से 29 साल बड़े हैं, राइट। अगर हम तीनों की एजेस को ऐड कर दें तो आता है 135 इयर्स। बेचुंग के फादर की एज, बेचुंग की एज और बेचुंग के ग्रैंडफादर की एज को अगर ऐड कर दिया जाए तो आता है 135 years. What is the age of each of them? तो ये बहुत ही सिंपल स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है। हम कहते हैं इसको सॉल्व करने के लिए हम एज्यूम करते हैं कि भाई जो हमारा बेचुंग्स फादर है, तो यहाँ लिख लेते हैं हम, तो लेते हैं ये बेचुंग्स जो फादर हैं इनके, ठीक है। तो हमने बेचुंग्स फादर लिख लिए, यहाँ पर हम लिखते हैं बेचुंग्स ग्रैंडफादर, ठीक है, और यहाँ पर लिखते हैं बेचुंग्स, राइट। तो ये पूरा जो है हमारा टू जनरेशंस यहाँ पर लिखी हुई हैं, एक बेचुंग हो गया, एक उसके फादर हो गए, उसके ग्रैंडफादर हो गए। अब जो बेचुंग के फादर हैं वो अपने, अपने फादर से, मतलब बेचुंग के ग्रैंडफादर से 26 साल छोटे हैं, ठीक है। तो इसका मतलब अगर बेचुंग के फादर की एज को हम एक्स मान लें तो ग्रैंडफादर की एज कितनी होगी, एक्स प्लस 26, राइट। बेचुंग के फादर बेचुंग के ग्रैंडफादर से 26 साल छोटे हैं, इसका मतलब बेचुंग के ग्रैंडफादर बेचुंग के फादर से 26 साल बड़े हैं, ठीक है। तो अगर हम बेचुंग, अ, अ, बेचुंग के फादर की एज जो है एक्स मान लेते हैं तो इनके जो ग्रैंडफादर होंगे बेचुंग के, उनकी एज क्या होगी, एक्स प्लस 26, ओके। अब दिया गया है जो बेचुंग है वो आपके, अ, अपने फादर से 29 इयर्स छोटे हैं, तो इसका मतलब जो बेचुंग है वो अपने फादर से 29 इयर्स छोटे हैं, तो इनकी एज से कितनी एज कम होगी इनकी, 29 इयर्स, तो एक्स माइनस 29, ओके। तो बेचुंग के फादर की एज हमने माना एक्स, तो बेचुंग के ग्रैंडफादर की एज होगी एक्स प्लस 26 और बेचुंग की एज कितनी हो-, बेचुंग की एज कितनी होगी, एक्स माइनस 26। अब इन तीनों को अगर ऐड कर देते हैं तो आता है 135। तो देखिए बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है ये, तो इसमें हम तीनों को ऐड कर देते हैं, सो ये आ जाएगा x plus 26 plus x plus x minus 29 और ये ऐड करके आएगा 135, ठीक है। ये ऐड करके क्या आएगा 135।
हमको क्या करना है, हमको x की वैल्यू चाहिए, बिकॉज अगर x की वैल्यू आ जाएगी तो हमारे पास ग्रैंडफादर की वैल्यू भी आ जाएगी, ग्रैंडफादर की एज भी आ जाएगी और बेचुंग की एज भी आ जाएगी। तो बेसिकली हमको x की वैल्यू निकालनी है और x की वैल्यू को निकालने के लिए हम इसको इस इक्वेशन को सॉल्व करना है, ठीक है। तो x plus x plus x क्या हो जाता है, ये थ्री एक्स। अभी हम सब एक साथ जो लिखते थे पहले कि भाई पहले x को एक साथ लिखेंगे और कॉन्स्टेंट्स को एक साथ, तो वो हम देख चुके हैं। हमको क्या करना है, जितनी भी x की टर्म्स है सबको ऐड कर देना है। X plus x plus x, तो ये थ्री थ्री एक्स आ गया और साथ में हमारा क्या बचा, twenty six minus twenty nine that is equal to one thirty five, right. X plus x plus x three x, twenty six हमने यहाँ लिख दिया, माइनस ट्वेंटी नाइन यहाँ लिख दिया और one thirty five as it is हमने लिख दिया है। अब ये हो जाएगा थ्री एक्स प्लस यहाँ पे आ जाएगा आपका twenty six minus twenty nine कितना आ जाएगा, minus three is equal to one thirty five. Okay, अब हम क्या करेंगे, ये जो माइनस थ्री है इसको ट्रांसपोज कर देंगे यहाँ पे और ये हो जाएगा प्लस थ्री। तो यहाँ पर हमारे पास क्या बचेगा, three x is equal to one thirty five plus three, minus three को ट्रांसपोज किया, ये बन गया आपका प्लस थ्री, ठीक है। अब ये आ जाएगा three x is equal to one thirty eight, ठीक है। नाउ नेक्स्ट स्टेप इज कि अब हमको यहाँ से थ्री को हटाना है, तो हम क्या करेंगे, एल एच एस और आर एच एस दोनों को हम थ्री से डिवाइड कर देंगे। ओके, तो ये थ्री से डिवाइड हो गया। अब जो ट्रिक हमने थोड़ी देर पहले अभी प्रीवियस क्वेश्चन में देखी थी कि भाई कैसे आइडेंटिफाई करें कि हमारा कोई भी नंबर थ्री से डिविजिबल, कंप्लीटली डिविजिबल है या नहीं है, तो हम उस नंबर के तीनों डिजिट्स को ऐड कर लेते हैं। तो एक छोटी सी ट्रिक है, इसका इस क्वेश्चन से कोई लेना देना नहीं है। तो इसके तीनों डिजिट्स को हम ऐड कर लें तो क्या आ जाएगा, one plus three plus eight, और ये क्या आता है, ट्वेल्व। तो क्या ट्वेल्व थ्री से डिविजिबल है? यस। इसका मतलब वन थर्टी एट भी पूरे तरीके से डिविजिबल होगा थ्री से, ठीक है। तो अगर हम इसको डिवाइड करेंगे तो ये मेरा आ जाएगा, इसको हम डिटेल में डिवाइड नहीं करते, बहुत ही सिंपल है। तो ये आ जाएगा तीन चौके बारह, तीन फोर्टी सिक्स, राइट। तो इसकी वैल्यू आ जाएगी forty six, one thirty eight by three की। तो इसका मतलब जो मेरा x की वैल्यू आ गई वो आ गई फोर्टी सिक्स। ओके, तो x की वैल्यू आ गई है। अब हमको क्या करना है, इस x की वैल्यू को यहाँ पर रख देना है। तो यहाँ पर अगर हम देखें, यहाँ पर लाइन ड्रॉ कर लेते हैं, तो यहाँ पर x की वैल्यू जो है दैट इज फोर्टी सिक्स। तो बेचुंग्स के जो फादर हैं उसकी एज कितनी है, उनकी एज है फोर्टी सिक्स। अब उनके ग्रैंडफादर, बेचुंग के ग्रैंडफादर की एज कितनी होगी, twenty six plus forty six. Okay, तो ये आ जाएगा forty six plus twenty six and that is equal to seventy two. तो जो बेचुंग्स के ग्रैंडफादर हैं वो सेवेंटी टू ईयर्स के हैं, बेचुंग के जो फादर हैं वो फोर्टी सिक्स ईयर्स के हैं, और बेचुंग कितने ईयर्स का है, that is forty six minus twenty nine. So forty six minus twenty nine आ जाएगा आपका सेवनटीन।
ठीक है, सो हमारे पास आ गया है जो आंसर है इसका क्वेश्चन का, वो आ गया है कि बेचुंग की एज जो है वो है 17 ईयर्स, बेचुंग के जो फादर की एज है दैट इज 46 ईयर्स, और बेचुंग के ग्रैंडफादर की जो एज है वो है 72 ईयर्स। ठीक है, तो ये क्वेश्चन आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा। अब हम जो लास्ट क्वेश्चन है आज के, आज के lecture का, आ, वो हम देखते हैं, दैट इज क्वेश्चन नंबर 11। तो चलिए आज के lecture का जो लास्ट क्वेश्चन है दैट इज क्वेश्चन नंबर 12, उसको हम सॉल्व करते हैं। 15 years from now Ravi's age will be 4 times his present age. आज से 15 साल के बाद, आज से 15 साल के बाद रवि की एज उसकी प्रेजेंट एज से कितनी होगी? 4 गुना हो जाएगी। तो रवि की प्रेजेंट एज क्या है? थोड़ा ट्रिकी तरीके से गिवन है, बट इसको स्टेप बाय स्टेप अगर हम देखेंगे तो बहुत ही ईजिली इसको सॉल्व कर पाएंगे। तो सबसे पहले तो हमको रवि की प्रेजेंट एज निकालनी है, तो उसको हम एज्यूम कर लेते हैं कि let, let, uh, the present age of Ravi is x. ठीक है, तो हमने रवि की जो प्रेजेंट एज है उसको एक्स मान लिया, एक्स ईयर्स। ठीक है, रवि की प्रेजेंट एज को हमने एक्स ईयर्स मान लिया। ओके, पंद्रह साल के बाद, पंद्रह साल के बाद आफ्टर 15 ईयर्स रवि की एज कितनी होगी? सो आफ्टर 15 years Ravi's age after 15 years, तो यहां लिखते हैं Ravi's age, age after 15 years कितनी होगी? उसकी प्रेजेंट एज है एक्स, उसके अंदर हम 15 ऐड कर देंगे, तो 15 साल के बाद रवि की एज होगी एक्स प्लस 15 ईयर्स। ठीक है, अब नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्या बोला गया यहाँ पे कि 15 साल के बाद रवि की एज जो होगी वो उसकी प्रेजेंट एज का 4 टाइम्स होगी, जो आज उसकी एज है उसका 4 टाइम्स होगी। ओके, तो उसकी एज आज कितनी है? आज उसकी एज है एक्स ईयर्स, तो इसका 4 टाइम्स कितना होगा? इसका 4 टाइम्स होगा फोर एक्स। सो रवि की प्रेजेंट एज का 4 टाइम्स हो गया फोर एक्स, और ये एज किसके इक्वल होगी? जो 15 साल के बाद उसकी एज है उसके इक्वल होगी, दैट इज एक्स प्लस 15।
तो ये इक्वेशन हमारे पास आ गई है। अब इस इक्वेशन को अगर हम सॉल्व कर लेंगे तो हमको जो है रवि की प्रेजेंट एज पता लग जाएगी, बिकॉज रवि की प्रेजेंट एज है एक्स, तो हमको एक्स की वैल्यू निकालनी है which is Ravi's present age. Okay, तो इसको सॉल्व हम कैसे करेंगे? अगेन एक्स की जितनी भी टर्म है, बिकॉज एक्स हमारा वेरिएबल है, उसको हमको एल एच एस पे लेके आना है। तो यहाँ पर फोर एक्स ऑलरेडी प्रेजेंट है और ये एक्स को भी हम यहाँ पे ट्रांसपोज कर देंगे, तो यहाँ पर प्लस एक्स है, यहाँ पर आके हो जाएगा माइनस एक्स, तो ये बन जाएगा four x minus x is equal to fifteen. ठीक है, तो एक्स को हमने यहाँ पे ट्रांसपोज कर दिया। उसके बाद फोर एक्स माइनस एक्स हो गया three x is equal to fifteen. ठीक है, अब हम क्या करेंगे, हमको यहाँ से थ्री को भी रिमूव करना है, तो हम एल एच एस और आर एच एस दोनों को हम थ्री से डिवाइड कर देंगे। ओके, तो यहाँ पर आप देखेंगे थ्री से थ्री कैंसिल हो गया, हमारे पास केवल एक्स बचा। यहाँ पर थ्री से फिफ्टीन हमारा फाइव आएगा, अगर हम उसको डिवाइड करते हैं तो फिफ्टीन को थ्री से, तो यहाँ पर आ जाएगा x is equal to five. ठीक है, और ये क्या है हमारा present age of Ravi. Okay, so present age of Ravi is five years. तो present age of Ravi is five years. ठीक है, तो ये था क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। ओके, तो ये था part five of, uh, chapter two, जिसमें हमने क्वेश्चन नंबर सेवन टू ट्वेल्व को सॉल्व किया। आई होप कि आपको जितने भी सॉल्यूशन है वो हमने बड़ी डिटेल में किए हैं, वो सब समझ में आ गए होंगे। अगर आपको कहीं भी कोई कॉन्सेप्चुअल प्रॉब्लम आती है या कोई भी क्वेश्चन सॉल्व करने में डिफिकल्टी आती है, then, uh, just come back to us via comments. Comment box में आप उसको लिख दीजिए और उसका हम रिस्पॉन्ड आपको ज़रूर करेंगे। ठीक है, सो, uh, आज के लिए बस इतना ही। जो नेक्स्ट हमारा पार्ट होगा उसमें जो हम इसके, uh, रिमेनिंग क्वेश्चंस हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन टू सिक्सटीन एक्सरसाइज 2.2 के, उनको हम सॉल्व करेंगे। ठीक है, so bye until then, have a very nice day.